Simple Samachar में आज सवाल हमारा ये है, जो सवाल एक कांग्रेस के कार्यकर्ता ने राहुल गांधी से पूछा कि क्या आप प्रधानमंत्री बनने को तैयार हैं, तो उन्होंने कहा कि ये डिपेंड करता है कि हमारे कितने सीट है, और जब कहा कि अगर सीट आ जाए तो बनेंगे, उन्होंने बोला हाँ। तो पहली बार राहुल गांधी कह रहे हैं कि मैं प्रधानमंत्री बनने को तैयार हूं, लेकिन क्या राहुल गांधी बन सकते हैं प्रधानमंत्री? क्या उतनी सीट ला सकते हैं जिससे वो प्रधानमंत्री के पद तक पहुंच पाए? इसको समझने के लिए दो चीज हमें समझनी पड़ेगी। एक तो क्या कांग्रेस सौ का आंकड़ा पार कर पाएगा? सौ सीट कम से कम चाहिए होंगे, क्योंकि दो सौ बहत्तर में से कम से कम लार्जेस्ट जो पार्टी है उसको सौ तो लाना पड़ेगा, नहीं तो साइकोलॉजिकली किसी को दावा करना कि मैं प्रधानमंत्री बनूंगा बहुत मुश्किल होगा। और दूसरा है कि मोदी जी के आंकड़े कितने कम होंगे। दो हज़ार चौदह में आप जानते हैं कि बीजेपी को अपने खुद ही दो सौ तिरासी सीट मिले थे और दो हज़ार चौदह के बाद उन्नीस राज्यों में इलेक्शन हुए हैं, विधानसभा के चुनाव हुए हैं, और उसका अगर असेंबली सेगमेंट को लोकसभा के तौर में बदल के देखें तो इन उन्नीस राज्यों में तीन सौ इकहत्तर सीट हैं। और अब हम टोटल करके देखते हैं कि दो हज़ार चौदह में इन तीन सौ इकहत्तर सीट में से एक सौ इक्यानवे सीटों में बीजेपी को जीत हासिल हुई थी। एक सौ इक्यानवे इन उन्नीस राज्यों में जहां पर अभी तक विधानसभा इलेक्शन हुए हैं। तो ये है स्थिति, उन्नीस राज्यों में इलेक्शन, कुल सीट तीन सौ इकहत्तर, एक सौ इक्यानवे सीट दो हज़ार चौदह में मिले थे। उसके बाद जितने भी इलेक्शन हुए हैं उसके असेंबली सेगमेंट को अगर जोड़कर लोकसभा की तरह देखा जाए तो सिर्फ एक सौ अड़तालीस सीट बीजेपी जीत रही है। आप कहेंगे लोकसभा और असेंबली में फर्क होता है, जी हाँ होता है, लेकिन फिर भी सतहत्तर से अस्सी प्रतिशत कोरिलेशन रहता है लोकसभा और असेंबली के बीच। यानी कि अगर हम उन्नीस राज्यों को देखें तो तैंतालीस सीट बीजेपी के घट रहे हैं सीधा। तो आप सोच लीजिए कि दो सौ चालीस के आंकड़े पर बीजेपी यहीं के यहीं आ रही है। लेकिन उसके बाद आप राजस्थान के उपचुनाव देख लीजिए। दो हज़ार सत्रह के शुरू में राजस्थान में उपचुनाव हुए थे। राजस्थान एक बड़ा स्टेट है, पच्चीस सीट है वहां पर, और कांग्रेस को वहां पर बहुत बड़े एक बड़ा सा गोला मिला था, मतलब कि शून्य सीट मिले थे। लेकिन दो हज़ार चौदह दो हज़ार अठारह के का फर्क देखिए, अट्ठावन इन दो लोकसभा सीट और उस उसके साथ जो एक असेंबली सीट में बाई इलेक्शन हुआ है, दो हज़ार चौदह में इनमें अट्ठावन प्रतिशत वोट मिले थे बीजेपी को और सिर्फ सैंतीस प्रतिशत वोट मिले थे कांग्रेस को। ये बिल्कुल उलट गया है, बीजेपी का इकतालीस पे उतर गया है और कांग्रेस का तिरपन पे चढ़ गया है इसी दो हज़ार अठारह में, चार साल में। इसी को अगर प्रोजेक्ट करें तो बहुत सारे सेफोलॉजिस्ट ने इसको प्रोजेक्शन करके दिया है, मैंने भी ये यूनिफॉर्म स्विंग करके कैलकुलेट किया है।
पहले भी हमने Simple Samachar में आपको दिखाया, जो पच्चीस ज़ीरो था वो उलट जाता है बीजेपी के लिए आठ, दो हज़ार उन्नीस का अगर वही रहे अनुमान, और कांग्रेस के लिए सत्रह। अब इसको जोड़ते हैं तो उन्नीस राज्य जहां पे इलेक्शन हुए हैं और एक राज्य का हम अनुमान लगा रहे हैं राजस्थान का, तो ये होता है टोटल तीन सौ छियानवे सीट। दो सौ सोलह सीट जीती थी बीजेपी इनमें दो हज़ार चौदह में, लेकिन लगभग साठ सीट गिरा रही है। वही हम दिखाते हैं अगले साइड में कितने दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार चौदह से दो हज़ार अठारह तक इन बीस राज्यों में, उन्नीस जहां पे राज्य हुए हैं, इलेक्शन हुए हैं, और राजस्थान का हम प्रोजेक्शन कर रहे हैं, बाकी सेफोलॉजिस्ट का उठाकर प्रोजेक्शन कर रहे हैं कि साठ सीट टोटल घट रहा है बीजेपी का यहां पर। अब ये है बात। अब यूपी का देख लेते हैं। यूपी में अगर सात आ जाए मायावती और अखिलेश यादव तो क्या हाल होता है बीजेपी का, वो साफ है। दो बड़े चुनाव हुए हैं, फूलपुर और गोरखपुर। गोरखपुर का क्या हुआ, आप देखिए कि बीजेपी का वोट बढ़ा है दो हज़ार चौदह से, दो हज़ार सत्रह के तुलना में बढ़ा है, दो हज़ार चौदह की तुलना में घटा है, लेकिन ये जो कोalition साथ में आगे पार्टियां, तो इससे बीजेपी हार गई। वही हाल फूलपुर का हुआ है, दो हज़ार चौदह के कंपैरिजन में भी गिरी है, दो हज़ार सत्रह के कंपैरिजन में भी गिरा है, और ये टोटल ऐड करके देखेंगे आप तो फिर से फूलपुर में भी हारी है। इसको अगर हम प्रोजेक्ट करें, इसी स्विंग को अगर हम प्रोजेक्ट करके देखें तो बीजेपी के लिए लगभग इक्कीस सीट, ये हमने सिर्फ दो हज़ार सत्रह का जो असेंबली रिजल्ट्स है उसमें क्या किया है, सिर्फ हमने सपा बसपा का वोट ऐड किया है और उससे कांग्रेस का एक पार्ट निकाल दिया, क्योंकि आप जानते हैं कि दो हज़ार सत्रह में कांग्रेस और सपा साथ गई थी, तो ये दोनों ऐड करके कांग्रेस का जितना आया था वो हटाकर हमें दिख रहा है कि ये अगर हो जाए तो बीजेपी का दो हज़ार सत्रह अठारह में ऐड करके इक्कीस सीट बीजेपी जीतेगी, यानी कि पचास सीट का घाटा। ये सारा अगर हम वो कर ले तो अभी तक के जो रुझान है इक्कीस राज्यों का, दो का प्रोजेक्शन यूपी और राजस्थान और उन्नीस में जहां पे इलेक्शन हुए हैं, तो हम कह सकते हैं कि अनुमानित बीजेपी के लगभग एक सौ दस सीट गिर रहे हैं। एक सौ दस सीट कम होना मतलब दो सौ से कम, एक सौ सतहत्तर के आसपास। बाकी कुछ जगह हैं जैसे पश्चिम बंगाल हुआ, उड़ीसा हुआ, नॉर्थ ईस्ट हुआ, यहाँ पे अगर बीजेपी और पंद्रह बीस सीट भी ले आए तो भी दो सौ से नीचे आने का आसार बहुत ज्यादा है बीजेपी के। उल्टे साइड पे कांग्रेस को क्या करना पड़ेगा, आप अगर देखें ग्यारह राज्यों में बीजेपी और कांग्रेस आमने सामने, इसमें मैंने महाराष्ट्र भी लिया है जहां पे कांग्रेस और बीजेपी सबसे बड़े ऑपोजिशन एक दूसरे के खिलाफ है, लेकिन एनसीपी भी है, शिवसेना भी है, तो आप उसको थोड़ा सा डिस्काउंट कीजिएगा।
और मैंने कर्नाटक भी लिया है जहां पे जे डी एस भी एक बड़ी पार्टी है। कुल सीट इन ग्यारह राज्यों में दो सौ चौदह है। बी जे पी को एक सौ तिरसठ सीट इसमें से मिले थे, कांग्रेस को अठारह, एक सौ इक्यासी सीट दोनों को मिले थे इन ग्यारह राज्यों में। ऑलमोस्ट स्ट्रेट कॉन्टेस्ट है। अब अगर मैं गुजरात का जो रिजल्ट आया था उसको लोकसभा में कन्वर्ट करूं तो क्या होता है, ये एक सौ इक्यासी का जो ब्रेकअप है वो चेंज हो जाता है। कांग्रेस के तीस हो जाते हैं और बी जे पी के एक सौ इक्यावन। हमने पहले भी कैलकुलेट करके आपको दिखाया था कि राजस्थान का प्रोजेक्शन क्या है, उसको ऐड करते हैं। राजस्थान का अनुमान और प्रोजेक्शन को ऐड करने से बी जे पी का एक सौ चौंतीस और कांग्रेस का सैंतालीस हो जाता है, सैतालीस हो जाता है, सौ से बहुत दूर है। अब देखिए बाकी के तीन सौ तीस सीट हैं लोकसभा में, उसमें कांग्रेस को दो हज़ार चौदह में सिर्फ छब्बीस सीट मिले थे। हम कहते हैं कि यही छब्बीस सीट उनको फिर से मिलेंगे। सिर्फ पंजाब का अलग कर देते जहां पर सिर्फ तीन सीट मिले थे, लेकिन पंजाब में अगर आप असेंबली सेगमेंट ऐड करेंगे तो आठ के आसपास आते हैं सीट। तो पंजाब में कांग्रेस की पांच और सीट बढ़ने के आसार। इन तीन को ऐड करते हैं, ग्यारह राज्यों में मैंने दिखाया अनुमानित सैंतालीस सीट, बाकी में छब्बीस के छब्बीस हम रख रहे हैं और पंजाब में पांच ऐड करते हैं तो टोटल कितना होता है, अठहत्तर सीट। इसीलिए राजस्थान हम कैलकुलेट कर चुके हैं, लेकिन कर्नाटक, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ये तीन जो राज्य हैं ये राहुल गांधी के लिए और कांग्रेस के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है सौ का आंकड़ा टच करने के लिए। हम देखते हैं यहाँ पे कितने हैं, अड़सठ सीट है इन तीनों में। राजस्थान का हमने प्रोजेक्शन किया है, अभी तक इसका इलेक्शन नहीं आया है, लेकिन प्रोजेक्शन करके उसको अलग कर रहे हैं। तो कुल सीट अड़सठ है। कांग्रेस को दो हज़ार चौदह में सिर्फ बारह सीट मिले थे, जरूरत है चौंतीस। क्यों? क्योंकि बाईस सीट उनको और करने हैं। यानी कि इन तीन राज्यों में अगर कांग्रेस को सौ टोटल छूना पड़ेगा तो चौंतीस सीट यानी कि आधे सीट जीतने पड़ेंगे, उसके आसपास का सीट जीतना पड़ेगा असेंबली सेगमेंट इलेक्शन में। यानी कि कर्नाटक, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ तीनों में कम से कम आधे सीट या स्टेट जीतना पड़ेगा। इसी के ऊपर डिपेंड करेगा कि एलाइज जो है, बाकी विरोधी दल राहुल गांधी को कितना सीरियसली लेते हैं इलेक्शन से पहले। लेकिन क्या राहुल गांधी पीएम पद के लिए तैयार हैं, क्या एलाइज उनको एक्सेप्ट करेंगे, विरोधी दल बाकी, इसकी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। और मेरे साथ जुड़ेंगे हमारे senior executive editor Manoranjan Bharti.
तो Simple Samachar में हमने अभी आपको ब्रेक से पहले कहा था कि किस तरीके से राहुल गांधी अगर प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं तो सौ का आंकड़ा पार करना पड़ेगा, और अगर सौ का आंकड़ा पार करना चाहते हैं दो हज़ार उन्नीस में तो कर्नाटक, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान ये बहुत ही अहम होंगे। यहाँ पर कम से कम आधे या उससे ज़्यादा सीट, शायद चारों के चारों स्टेट उनको जीतना पड़ेगा ताकि बाकी विरोधी दल उनको सीरियसली ले और सोचे कि वो उनके प्रधानमंत्री के तौर पे आ सकते हैं। मेरे साथ मनोरंजन भारती हमारे सीनियर एग्जीक्यूटिव एडिटर। बाबा, ये एक तरीके से स्टेज लगा है ना, क्योंकि कांग्रेस का कार्यकर्ता पूछ रहा है, ये कोई जर्नलिस्ट ने नहीं पूछा है।
जी हाँ, सबसे बड़ी बात है कि कांग्रेस के कार्यकर्ता ने पूछा और पहली बार राहुल गांधी ने कहा कि दो हज़ार उन्नीस में मैं प्रधानमंत्री बनने के लिए तैयार हूं।
हम्म हम्म
इसके पहले हम और आप क्या बात करते थे, यार ये जबरदस्ती का नेता बना दिया, बहुत रिलेक्टेंट है ये पॉलिटिक्स में आने के लिए, इस इस ढंग की बातें होती थी।
हम्म हम्म हम्म
तो उस चीज को तोड़ने के लिए ये ये चीज मैनेज किया गया है कि अब नहीं, अब मैं फोर फ्रंट पे हूँ, अब मैं अवेलेबल हूँ, मैं बनने के लिए तैयार हूँ, मैं जबरदस्ती मुझे राजनीति में नहीं लाया गया है।
हम्म हम्म हम्म
और आप यदि थोड़ा पीछे देखें, उन्नीस सौ छियानवे के बाद की स्थिति देखें तो गठबंधन की सरकारें जब बनी है तो कौन कौन प्रधानमंत्री बने, देवगौड़ा प्रधानमंत्री बने, कोई नहीं जानता था, आई के गुजराल प्रधानमंत्री बने।
आई के गुजराल प्रधान, बिल्कुल,
तो ऐसी स्थिति में राहुल गांधी को लगता है, और आपने सही जो दिया है कि पहले सेगमेंट में दिखाया कि पहले सौ का आंकड़ा छुओ तभी तुमको कोई सीरियसली लेगा।
हाँ बिल्कुल। लेकिन जो हम देख रहे हैं एक तरीके से कि <clears throat> Umashankar कल मुझे बता रहे थे, हमारे सहयोगी उमाशंकर, कि आप एक चीज नोटिस कीजिए कि बहुत सारे सहयोगी दलों में सेकंड जनरेशन आ गया है, चाहे वो एन सी पी हो, चाहे वो सपा हो, ऐसे बहुत सारे बड़े सहयोगी दल हैं जहां पे जो राहुल गांधी के हम उम्र हैं, ज्यादा उनसे बड़े नहीं, तो सीनियर नेता एक यंग प्राइम मिनिस्टर के अंडर काम करेंगे, ये बात और उतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं रही है।
जी जी हाँ, ये सेंट्रल हॉल में भी बातचीत होती रहती है कि यदि अब शरद पवार हट गए तो सुप्रिया सुले को कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
हाँ। हम्म
राहुल गांधी के मुलायम सिंह निकल गए हैं तो एक मुलायम सिंह का जो पूरा राजनीतिक बेस रहा था कांग्रेस विरोधी, वो पहले ही अखिलेश कम कर चुके हैं विधानसभा चुनाव में गठबंधन बना करके।
हम्म हम्म
तो हर एक हर एक दलों में एक नई लीडरशिप आई है। लालू यादव जेल में है, तेजस्वी है, अब पूरे हेल्प ऑफ the affair. यदि लालू यादव भी होते तो सबसे ज्यादा कांग्रेस जय हो का नारा वही लगाते हैं, कांग्रेसी शायद उससे कम जोर से लगाते हैं। तो एक परिस्थिति बनी है। अब इस इस परिस्थिति में मुझे नहीं लगता कि राहुल गांधी यदि सौ का आंकड़ा छू लेते हैं तो शायद उनकी दावेदारी कच्ची होगी, पक्की दावेदारी हो सकती है, लेकिन सबसे पहले उनको अपने पैरों पे खड़ा होना होगा। और जब तक वो अपनी पार्टी को चौवालीस से सौ तक नहीं ले जाते हैं, ये जो उनकी उन्होंने जो बात कही वो दूर की बात होगी। लेकिन यदि सौ पार करते हैं और बाकी गठबंधन बनता है उत्तर प्रदेश में, बिहार में और बाकी जगह,
तो इसमें एक बड़ा प्रॉब्लम जो सामने आएगा, जैसे कि आप अगर दो हज़ार चार में देखें, जब कोई नहीं सोच रहा था कि कांग्रेस पार्टी नंबर वन पार्टी के तौर पे आएगी और कितने एक सौ पैंतालीस सीट के आसपास आए थे कांग्रेस के, लेफ्ट फ्रंट एक बड़ा सा एक ब्लॉक था और कॉमन मिनिमम प्रोग्राम एक तरीके से लेफ्ट फ्रंट ने सब पे थोपा और वो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम सब मान गए और लगभग आ गए, लेकिन इस वक्त एक प्रोग्राम पर सहमति बनाना बहुत मुश्किल होगा।
मुझे लगता है कि यदि सोनिया गांधी एक फोन उठा के कर दे तो शायद ममता बनर्जी को उतनी दिक्कत नहीं होगी राहुल गांधी को। हालांकि अब वो सीनियरिटी के के वजह से शायद उनको दिक्कत लगे कि राहुल गांधी के प्रधानमंत्री बनने में, लेकिन जहां तक मैं जानता हूं कि यदि सोनिया गांधी इंटरवीन करेगी तो बहुत सारे नेता जो कि मनमोहन सिंह के लिए राजी नहीं हो रहे थे और सोनिया गांधी के चलते राजी हुए, शायद कुछ वैसा जरूर करना पड़ेगा।
एक चीज बाबा, एक आम वोटर के मन में रहता है कि एक मुझे स्ट्रांग लीडर चाहिए, ऐसा सरकार चाहिए जिसके चलते मोदी जी को लोगों ने वोट दिया और इतना आज भी पॉपुलर है चार साल होने के बाद भी। आप देखिए कि स्ट्रांग लीडर है, अगर वो कोई डिसीजन लेते हैं तो वो उसको इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। राहुल गांधी सौ सीट लेके एक सौ बहत्तर एक सौ तिहत्तर सीट बाकी पार्टियों के होंगे और वो आके कहेंगे कि भैया हमें इंडस्ट्री मिनिस्ट्री दीजिए, फर्टिलाइजर मिनिस्ट्री दीजिए या केमिकल मिनिस्ट्री दीजिए, स्टील मिनिस्ट्री दीजिए, पावर मिनिस्ट्री दीजिए। ऐसे सरकार को कोई वोट क्यों देगा?
देखिए, अब अभी अब, अभी तो फिलहाल ऐसा ऐसा नहीं लग रहा है कि राहुल गांधी आएंगे या कोएलिशन की सरकार।
नहीं नहीं, मैं बोल रहा हूं कोई भी कोएलिशन।
हाँ, लेकिन यदि कोएलिशन की सरकार होती तो आपको दिक्कत होगी।
हम्म
आपको याद होगा जब एक समय में वाजपेयी जी
नहीं, मैं वोटर के तौर पे देख रहा हूं। वोटर के लिए एक ऑल्टरनेटिव, जैसे कि सर कोई बोलता है ठीक है मोदी जी ये सब नहीं कर पाए, डिमोनेटाइजेशन ये हमारा घाटा हो गया जी एस टी में, लेकिन है कौन?
नहीं आ,
राहुल गांधी एक तरीके से अपने आप को कह रहे कि हाँ मैं हूं, लेकिन मैं एज अ वोटर मैं सोचूंगा ठीक है आप हैं, लेकिन आपके पास तो सीट ही नहीं होंगे कि आप कुछ कर पाएंगे।
नहीं इस लेकिन मैं इसको इसको यदि उल्टे ढंग से समझिए कि पहली बार हो रहा है कि कोएलिशन के बीच में कोई नेता कह रहा है कि वो प्रधानमंत्री के लिए तैयार है।
हम्म
आपको याद होगा जब यूनाइटेड फ्रंट बना था तो कोई चेहरा नहीं था हमारे पास हमारे पास ऐसे सबूत है कि यूनाइटेड फ्रंट के पहले कोई चेहरा नहीं था।
हम्म हाँ। हम्म हम्म
तो हम जानते हैं कि कभी कभी जनता पार्टी की सरकार भी थी, उस समय भी यही स्थिति थी।
हम्म बिल्कुल। हाँ हम्म
हालांकि इन इन सारी सरकारों ने अपना कार्यकाल पूरा नहीं किया।
हम्म एक तरीके से इसका एक अगर हम पैरेलल देखें तो वी पी सिंह वाला हो सकता है।
हाँ, यदि कोएलिशन बनता है, वी पी सिंह वाला हो
वी पी सिंह वाला आप देख सकते हैं क्योंकि वहां पे भी जनता दल जो है वो एक पार्टी के तौर पे नहीं, जन मोर्चा के तौर पे, और सपोर्ट उनको बी जे पी और सी पी I am दो अलग अलग
जन मोर्चा के तौर पर आया था, तो दो अलग अलग पार्टियों से मिला था और अब चालीस दिन की सरकार राजीव गांधी ने चलवाई थी चंद्रशेखर की। तो कोएलिशन की पॉलिटिक्स के अपने नफा नुकसान है।
चंद्रशेखर की, बिल्कुल।
यदि आप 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 जो है कि यदि कोएलिशन पॉलिटिक्स में जाते हैं तो पुल्स एंड वो तो आपको लगे रहेंगे,
हम्म हम्म लेकिन साथ में इसके बहुत फायदे भी हैं लोगों के लिए, बिल्कुल।
इसके फायदे भी और अच्छा काम होता है। जहां तक जहां तक इस देश का एक्सपीरियंस है, जब भी कोएलिशन की सरकारें आई हैं सबसे अच्छा काम करके गई हैं।
हाँ हम्म
मुझे याद है कि जब यूनाइटेड फ्रंट की मीटिंग थी तो सबसे ज्यादा बैठकें इस बात के लिए होती थी कि पी डी एस को लेकर के।
हम्म हाँ
आज आपने कभी नहीं सुना होगा कि पी डी एस को लेकर के पिछले सात चार साल में कोई मीटिंग हुई हो।
हम्म हम्म
तो जो कंसर्न होते हैं अलग अलग दलों के, हर हर बैकग्राउंड के दल होते हैं, रिप्रेजेंटेशन होता है, वो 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 मजबूर करता है सेंट्रल लीडरशिप को कि वो कुछ न कुछ करे।
हम्म हर स्टेट का एक रिप्रेजेंटेशन होता है जो लोगों को मानना पड़ता है। हम्म तो आ, बड़ी बात यह है कि जो कहा जाता था टीना फैक्टर मोदी जी का, जो राजीव गांधी के टाइम में आया था, there is no alternative, शायद उसी को तोड़ने के लिए एक तरीके से इसको स्टेज मैनेज किया गया है कि कांग्रेस का कोई कार्यकर्ता सवाल पूछेगा और राहुल गांधी कहेंगे मैं तैयार हूं पीएम बनने के लिए। आज का Simple Samachar यहीं तक। मनोरंजन, बहुत बहुत शुक्रिया आप जुड़े।